जय श्री कृष्ण। आज बनाएँगे kaju Makhana curry. आप एक बार इसे बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए एक पैन में पानी गर्म करेंगे। एक गिलास पानी लिया है। इसमें डालेंगे दालचीनी, जावित्री का एक टुकड़ा, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, थोड़े से काजू और दो मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए। अब इन्हें ढककर 10 मिनट के लिए हम बॉईल करेंगे। 10 मिनट बाद इसे हम निकाल कर ठंडा करके पीस लेंगे। जो भी खड़े मसाले डाले हैं उन्हें साथ में ही पीसना है, हटाना नहीं है। सारे मसाले और प्याज एक साथ हम पीस लेंगे। देखिए पीस कर तैयार हो गया है। अब एक पैन में लेंगे घी, इसमें डालेंगे काजू और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। गैस को धीमा ही रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे, काजू जल जाते हैं। धीमी आंच में इसे सेकना है। जब तक काजू ब्राउन ना हो जाएं तब तक इन्हें सेकना है। ब्राउन होने के बाद इसमें अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए ब्राउन हो गया, अब इसे निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इतना ही करेंगे। इसके बाद इसमें एक चम्मच घी और डालेंगे और इसमें डालेंगे मखाने। मखानों को भी फ्राई करना है। काजू से मखानों में ज़्यादा टाइम लगेगा। फ्राई होने के बाद एक मखाने को मसल कर देखिए, अगर अच्छे से मसल जाता है तो मखाना हमारा फ्राई हो गया है। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है, इतना ही करना है। अब एक पैन में लेंगे घी, इसमें डालेंगे जीरा, तेज पत्ता, अदरक लहसुन पेस्ट। इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। ब्राउन होने के बाद इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से गलाना है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। इसे हम ढक देंगे। पाँच मिनट ढककर पकाएंगे। टमाटर अच्छे से गल गए हैं। तेज पत्ते को हटा देंगे हम। टमाटर गलने के बाद इसमें डालेंगे प्याज और काजू का पेस्ट जो हमने बनाया था, ये सारा इसमें डाल देंगे। और मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर सारा मसाला निकाल लेंगे। अब इसे अच्छे से फ्राई करना है तेल छोड़ने तक।
पाँच मिनट के लिए इसे ढक देंगे। ढककर धीमी आंच में पकाएंगे। देखिए मसाला तेल छोड़ने लगा है। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी टोमेटो प्यूरी। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो मत डालिए। अच्छे से फ्राई करेंगे इसे। देखिए तेल छोड़ने लगा है मसाला। इसमें हमने काजू डाला है। काजू को टाइम लगता है पकने में। जब तक मसाला पैन नहीं छोड़ देगा तब तक इसे चलाते रहेंगे। अब इसमें डालेंगे हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, किचन किंग मसाला, चाट मसाला। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। मसाले हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें डालेंगे मावा। अगर मावा नहीं है तो आधा कप मिल्क पाउडर डाल दीजिए। मावे को भी लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। मसालों को फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मसाला हमारा अच्छे से पक गया है, पैन छोड़ दिया है मसाले ने। अब इसमें डालेंगे गर्म पानी। तेज़ गर्म पानी डालेंगे, ठंडा पानी नहीं लेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे दो मिनट और फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें फिर से डालेंगे गर्म पानी। इसके बाद इसमें डालेंगे काजू और मखाने जो हमने फ्राई किए थे। ग्रेवी में डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट इसे हम पकने देंगे। लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीनी, नमक और एक चौथाई कप के आसपास फ्रेश क्रीम। बस हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। फ्रेश क्रीम को मिक्स करेंगे अच्छे से। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत टेस्टी लगेगी आपको। यह हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.